महाराष्ट्र की सड़कों पर आज जबरदस्त बवाल देखने को मिला और ऐसा बवाल हाल के वर्षों में देखने को नहीं मिला है। उद्धव ठाकरे सड़कों पर उतर आए, जूता मारने का काम किया। एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस की ऐसी भारी फजीयत कभी नहीं देखने को मिली होगी, लेकिन आज ऐसी फजीयत हुई है। उद्धव ठाकरे, congress और एनसीपी यानी india गठबंधन ने मुंबई के गेटवे ऑफ india पर बड़ी संख्या में उतर करके विरोध प्रदर्शन किया और india गठबंधन की तरफ से गेटवे ऑफ india पर उतर करके कहा गया कि हम गेटवे ऑफ india पर इसलिए आए हैं क्योंकि यहां से भाजपा का गेट आउट ऑफ india करना है। बहुत बड़ा नारा है। गेटवे ऑफ india पर विरोध प्रदर्शन करके हम भाजपा को गेट आउट ऑफ india कर देंगे। ये तस्वीरें आप देखिए, गेटवे ऑफ india की तस्वीरें हैं ये। और गेटवे ऑफ india पर जिस तरीके से भारी तादाद में congress के, एनसीपी और उद्धव ठाकरे के कार्यकर्ता और खुद तीनों पार्टियों के नेता, जिसमें उद्धव ठाकरे, शरद पवार और नाना पटोले congress पार्टी की तरफ से, तीनों पार्टियों के प्रमुख वहां पर मौजूद थे। बड़ी भारी तादाद में यहां पर कार्यकर्ता, आम लोग सब पहुंचे और कहा गया कि भाजपा को गेट आउट ऑफ india करना है। तस्वीरें आप देखिए, उद्धव ठाकरे नजर आ रहे हैं और उद्धव ठाकरे ने चप्पल हाथ में ली हुई है। नीचे तीन तस्वीरें आपको दिखाई दे रही है। देवेंद्र फडणवीस की तस्वीर है, एकनाथ शिंदे की तस्वीर है और अजीत पवार की तस्वीर है। और इन तीनों की तस्वीर पर जूते मारने का काम किया गया है। bjp कह रही है कि ये विपक्ष सड़कों पर उतर रहा है, राजनीति कर रहा है, लेकिन आप बताइए कि महाराष्ट्र, मराठा लोगों के, महाराष्ट्र के लोगों के आराध्य देव वीर शिवाजी की प्रतिमा गिर जाती है मात्र मात्र सात महीने के अंदर, और आपको करप्शन नजर नहीं आ रहा है कहीं पर। अभी तक किसी पर गाज गिरी, किसी का इस्तीफा हुआ नहीं हुआ। modi जी ने माफी मांगी, लेकिन modi की माफी में भी विपक्ष कह रहा है कि अहंकार टपक रहा था, वो माफी नहीं थी, वो तो अहंकार का पुतला था। और आज विपक्ष ने सीधे तौर पर मोर्चा खोल दिया और निश्चित तौर पर अब चुनाव दूर नहीं है। जिस तेवर में आज विपक्ष यहां पर नजर आया है, india गठबंधन नजर आया है, वाकई ये चुनाव में सीधा असर इसका पड़ेगा।
भास्कर ने लिखा है, शिवाजी मूर्ति गिरने के खिलाफ महाराष्ट्र विकास अगाड़ी का प्रोटेस्ट, उद्धव ने शिंदे फडणवीस की फोटो पर चप्पल मारी, सीएम बोले जनता इन्हें जूते से पीटेगी। तो एक तरफ india गठबंधन का प्रोटेस्ट था और दूसरी तरफ एनडीए का भी प्रोटेस्ट हुआ। महाराष्ट्र के कोल्हापुर में छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति गिरने के विरोध में आज रविवार को महाविकास अगाड़ी एमवीए मुंबई में प्रदर्शन कर रही है। इसे जोड़े मारो यानी जूता मारो आंदोलन का नाम दिया गया। एमवीए ने साउथ दिल्ली के हुतात्मा चौक से गेटवे ऑफ india तक पैदल मार्च निकाला। इसमें उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे, शरद पवार, सुप्रिया सुले, नाना पटोले समेत एमवीए के तीनों पार्टियों के बड़े नेता शामिल हुए। यानी आज के इस प्रोटेस्ट में कोई महाराष्ट्र का ऐसा बड़ा नेता नहीं था जो इसमें ना हो। और इसी से आप समझ लीजिए कि कितना बड़ा करंट इसको लेकर के महाराष्ट्र के अंदर आपको दिखाई देगा। प्रदर्शन के दौरान उद्धव ठाकरे ने सीएम शिंदे, डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार के पोस्टर पर चप्पल मारी। उन्होंने कहा कि modi की माफी अहंकार से भरी हुई थी। वहीं शरद पवार ने कहा कि मूर्ति गिरना भ्रष्टाचार का एक उदाहरण है। इधर सीएम शिंदे ने कहा कि विपक्ष मामले पर राजनीति कर रहा है, जनता देख रही है, आने वाले चुनाव में महाराष्ट्र की जनता जूते से पीटेगी। भाजपा ने विपक्ष के प्रदर्शन के खिलाफ मुंबई में प्रोटेस्ट किया। कमाल की बात है साहब कि आप सरकार में हैं, सत्ता में हैं, डबल इंजन की सरकार चला रहे हैं आप, और आप जो है विपक्ष के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। मूर्ति गिरी आपके द्वारा उद्घाटन की हुई मूर्ति गिरी। एक और मूर्ति है महाराष्ट्र के अंदर जो कि जवाहरलाल नेहरू के समय पर बनाई गई थी। जवाहरलाल नेहरू देश के पहले प्रधानमंत्री ने जिसका उद्घाटन किया, और वो मूर्ति अभी तक खड़ी हुई है। यानी 77 साल में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा बनाई गई ऐसी कोई मूर्ति दिखाई नहीं देती जो 7 महीने के अंदर गिर गई हो। और 77 साल की मूर्ति या 77 साल की नेहरू की बनाई हुई चीजें ज्यों की त्यों खड़ी हैं और इनकी 7 महीने की चीजें नहीं टिक पा रही है। कभी संसद से पानी टपकता है, कभी राम मंदिर से पानी टपकता है, कभी राम पथ में गाड़ियां धंस जाती हैं, कभी गुजरात में हाल बेहाल हो जाता है। यानी एक भी मॉडल कामयाब नहीं है। modi माफी मांग रहे हैं, लेकिन modi की बॉडी लैंग्वेज आप देखिए, माफी है या किसी दूसरे व्यक्ति के ऊपर आप अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं, ये अहंकार है, माफी है, आप खुद तय करिए।
सिंधुदुर्ग में जो हुआ, मेरे लिए मेरे सभी साथियों के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज ये सिर्फ नाम नहीं है। हमारे लिए छत्रपति शिवाजी महाराज ये सिर्फ राजा महाराजा राजपुरुष मात्र नहीं है। हमारे लिए छत्रपति शिवाजी महाराज आराध्य देव है। और मैं आज सर झुका करके मेरे आराध्य देव छत्रपति शिवाजी महाराज की उनके चरणों में मस्तक रख के माफी मांगता हूं।
उद्धव ठाकरे ने इसको लेकर के bjp के खिलाफ बिगुल फूंक दिया है। शिवसेना चीफ उद्धव ठाकरे ने कहा कि महाराष्ट्र में जो कुछ भी चल रहा है मैं इसे राजनीति नहीं मानता हूं। इस गलती को माफी नहीं, अपना दुख व्यक्त करने के लिए हमने गेटवे ऑफ india को चुना है। यहां से भाजपा का गेट आउट ऑफ india करना है। modi ने माफी क्यों मांगी? पुतला गिरे इसके लिए माफी मांगी या प्रतिमा में भ्रष्टाचार हुआ इसके लिए माफी मांगी? किसके लिए माफी मांगी? modi किस किसके लिए माफी मांगेंगे? जल्दबाजी में चुनाव के लिए, राम मंदिर का उद्घाटन के लिए, संसद भवन का उद्घाटन किया, सबसे पानी टपक रहा है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अब सबका हिसाब लिया जाएगा और सबका जो है वो सवाल अब यहां पर उठेगा कि आप कैसे जो है वो लगातार एक के बाद एक आनन फानन में उद्घाटन करते चले गए, media उसको मास्टर स्ट्रोक बताता चला गया, लेकिन ढोल की पोल आपके साथ के साथ खुलते चली गई, क्योंकि चाइनीज माल और दिखावे का काम ज्यादा टाइम तक टिकता नहीं है। congress प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले बोले कि तबीयत खराब होने के बावजूद भी शरद पवार मार्च में आए हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज हम सबके आराध्य हैं। शरद पवार तबीयत खराब होने के बावजूद शिवाजी महाराज के लिए मोर्चे में शामिल हुए। गेटवे ऑफ india के सामने छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति के सामने हम सब आए हैं। यहां से हमें संकल्प लेकर के जाना है कि माफी वीरों को घर का रास्ता दिखा दे। यानी ये मुद्दा अब खत्म होने वाला नहीं है, ये तो बढ़ता ही चला जाएगा। और अब शिवाजी महाराज की मूर्ति को आप चाइना से ला करके तो लगा नहीं पाएंगे और यहां दो दिन में, चार दिन में, दस दिन में उसको तैयार करके लगा देंगे, वो मूर्ति फिर कितने दिन टिकेगी इस बात की भी गारंटी नहीं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि bjp एक ऐसे चक्रव्यूह में फंस चुकी है कि शायद अब चुनाव तक bjp यहीं पर तड़पती रहे।
congress बोली कि मूर्ति गिर गई है और भाजपा को शर्म नहीं आ रही है। प्रोटेस्ट में शामिल हुए congress नेता भाई जगताप सिंह ने कहा कि यह भूमि छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमि मानी जाती है, उनकी मूर्ति गिर गई और उन्हें इस पर कोई शर्म नहीं आ रही है, यानी भाजपा को इस पर कोई शर्म नहीं आ रही है। जगताप ने आगे कहा कि भाजपा कह रही है कि इसका राजनीतिकरण न करें, लेकिन अगर भाजपा समर्थन में विरोध कर रही है तो उन्हें शर्म आनी चाहिए। महाराष्ट्र के लोग उन्हें माफ नहीं करेंगे। वे चाहते हैं कि पीएम modi माफी मांगे, आप मुट्ठी बांध करके हजारों लोगों के सामने माफी नहीं मांगते हैं। मतलब जो बॉडी लैंग्वेज थी, जिस तरीके से मुट्ठी तान करके modi जी ने माफी मांगी, वो माफी नहीं होती है। माफी हाथ जोड़ करके, सिर निभा करके और आराम से शांत लहजे के अंदर आप माफी मांगते हैं। लेकिन बात केवल इतनी नहीं है, माफी या फिर नहीं मांगा या मांगी, बात इतनी नहीं है। बात यह है कि ये मूर्ति जब बनाई गई तब से लेकर के और जब ये गिरी मूर्ति तब तक इसके अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी हुई जिन पर पर्दा डाल दिया गया। एक एक करके मैं चीजें आपके सामने रखता हूं। सबसे बड़ी बात यह है कि जब ये मूर्ति बनाई गई थी उस वक्त में ये खबर आप देखिए, भास्कर ने ये खबर की है। शिवाजी महाराज की प्रतिमा गिरने का मामला, कंसल्टेंट गिरफ्तार, कला निदेशालय के डायरेक्टर बोले कि 6 फीट की परमिशन थी, नौसेना ने बिना बताए 35 फीट की ली। ये बड़ा सवाल है, ये मूल सवाल है। आप बताइए कि मूर्ति कैसे नहीं गिरेगी? कहीं पर 6 फीट की कोई चीज लगाने की अनुमति आपको मिली है और आपने 35 फीट लगा दी, 6 गुना ज्यादा, तो मूर्ति कैसे नहीं गिरेगी? और अब जिसको पकड़ लिया है, जिसको गिरफ्तार किया है, वो कह रहा है कि मेरा कोई लेना देना नहीं है। खबर आपको दिखाता हूं। कला निदेशालय के डायरेक्टर बोले मिट्टी का मॉडल दिखा करके परमिशन ली। महाराष्ट्र कला निदेशालय के डायरेक्टर राजीव मिश्रा का कहना है कि उन्होंने केवल 6 फीट की मूर्ति लगाने की परमिशन दी थी। इसके लिए मूर्तिकार ने मिट्टी का मॉडल दिखाया था। मंजूरी मिलने के बाद नौसेना ने निदेशालय को यह नहीं बताया था कि मूर्ति 35 फुट ऊंची होगी, नहीं यह बताया गया था कि इसमें स्टील की प्लेटों का इस्तेमाल किया जाएगा। स्टेट पीडब्ल्यूडी ने नौसेना को 2.44 करोड़ यानी 2.5 करोड़ ट्रांसफर किए थे। नौसेना ने मूर्तिकार और सलाहकार नियुक्त किए। डिजाइन फाइल, फाइनल होने के बाद निदेशालय को मंजूरी के लिए भेजा गया। बाद में इसकी ऊंचाई बढ़ा ली गई होगी। अब ये ऐसा लगता है कि जैसे कि कोई बच्चा भेजा था टॉफी लेने के लिए और बच्चा जो है वो टॉफी जो है वो एक बिस्किट ना ला करके और पूरा एक, आप ये कहें कि पूरा का पूरा एक कार्टून बड़ा डब्बा उठा करके ले आया, कोई ऐसी बात हो। ये बात हजम होने वाली नहीं है। या फिर ये है कि ये सच्चाई यही है और आंखों पर सबने पर्दा डाल लिया और सबने कहा कि भाई चुनाव आ रहे हैं तो बड़ी मूर्ति करो, modi आ रहे हैं तो और बड़ी मूर्ति बना दो।
ये अपने लेवल से, अपने आप से ही जो है वो सब कुछ कर दिया गया। अब चेतन ने, चेतन पाटिल, उनको जो है वो गिरफ्तार किया गया है। चेतन पाटिल कौन है? जब शिवाजी महाराज की प्रतिमा लगाई गई थी तब चेतन पाटिल स्ट्रक्चरल कंसल्टेंट थे। 2010 में, 2010 से वो कोल्हापुर के एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में प्रोफेसर भी रहे। चेतन ने दो दिन पहले एक मराठी न्यूज चैनल को इंटरव्यू में कहा था कि प्रतिमा से मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैंने मूर्ति केवल, मूर्ति का केवल प्लेटफॉर्म डिजाइन किया था, मूर्ति का काम पुणे की कंपनी को दिया गया था। अब ये चेतन पाटिल जो है ये साफ तौर पर नकार रहे। उन्होंने कहा कि मैंने तो सिर्फ मूर्ति का आधार, बेस तैयार किया था, प्लेटफॉर्म तैयार किया था, मूर्ति जो उसके ऊपर खड़ी की गई है वो मैंने नहीं की थी, वो पुणे की किसी कंपनी को काम दिया गया था। ये है असली कमी, और ये प्रधानमंत्री लेवल तक हो रहा था, क्योंकि प्रधानमंत्री को भी बार-बार चिट्ठियां लिखी गई, महाविकास अघाड़ी के नेताओं ने लिखी, बाकी के लोगों ने लिखी और कहा कि मूर्ति का डिजाइन ठीक नहीं है, आप इस मूर्ति के डिजाइन को बदलिए। लेकिन वही है कि हम कर रहे हैं, हम बड़े एक, एक ऐसे जो है वो अश्वमेध यज्ञ पर हम सवार हो गए हैं कि हमें कोई नहीं रोक सकता है, ऐसा भ्रम पाल लिया था। और अब वो भ्रम देखिए, चकनाचूर ना केवल हुआ है बल्कि सीधे तौर पर इनकी सरकार पर आफत बनकर के टूटा है। और महाराष्ट्र के चुनाव में कैसे bjp इससे बचेगी, बड़ा सवाल ये है। बहरहाल इस खबर को आप शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए। बहुत बड़ा प्रोटेस्ट आज हुआ है और यकीन मानिए आप, ऐसा प्रोटेस्ट हाल के वर्षों में, हाल के समय पर नहीं देखा गया है। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। और विधानसभा चुनाव पर आपको लगता है कि क्या इसका असर पड़ेगा? इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।